हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं For EngineeringMahemaics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं Metric Space का जो सेकंड वीडियो वो लेके आया हूं। इससे पहले मैं Metric Space के बारे में बता चुका हूं कि Metric Space होता क्या है और इस पे बेस्ड मैंने कुछ Examples लिए हैं। तो स्टूडेंट आई टेप पे जाके मेरा प्रीवियस वीडियोस आप देख लीजिए ताकि ये देखने में आपको समस्या पैदा नहीं हो। आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा कि discrete metric space क्या होता है एंड Pseudo Metric Space या सेमी Metric Space क्या होता है, ये मैं आज आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो स्टूडेंट बात करेंगे Pseudo Metric Space या सेमी Metric Space क्या होता है। स्टूडेंट अल्टीमेटली Metric Space की जो Definition होती है वो हमें यहाँ पे थोड़ा सा रिकॉल करना पड़ेगा कि Metric Space होता क्या है। तो अल्टीमेटली Metric Space में यहाँ पे एक कोई भी हमारे पास एक्स नॉन एम्प्टी सेट है और एक मैपिंग दे रखी है हमारे पास यहाँ पे D X cross X to R हमारे पास कोई मैपिंग दे रखी है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट कंडीशन क्या होती है कि जो डी है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए, राइट। सेकंड हमारे पास क्या होता है कि इफ यहाँ पे हमारे पास ये होता है कि अगर डी एक्स वाई की वैल्यू जीरो है, है ना, if and only if x is equal to y, ये हमारे पास सेकंड कंडीशन होती है। थर्ड कंडीशन ये होती है कि D X Y is equal to D Y X, मतलब ये सिमेट्रिक वाली कंडीशन होती है। एंड जो फोर्थ कंडीशन ये होती है कि अगर हमने कोई भी एलिमेंट लिया, मान लीजिए कोई भी हमने यहाँ पे एक्स और वाई के एक्स वाई के साथ में अगर दूसरा हमने कोई वेरिएबल लिया तो उसकी जो डिस्टेंस हो, मतलब उसका जो अगर हम z के साथ लेंगे उसको कोई एक वेरिएबल लिया then z y, तो इसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, इससे ज़्यादा होगी, राइट। तो Pseudo Metric Space में यहाँ पे चेंजेस क्या होता है, ये वाली Definition, ये वाली Definition और ये वाली Definition में कोई चेंज नहीं होता, सिर्फ ये वाली में यहाँ पे क्या होता है, परिवर्तन होता है। और वो परिवर्तन क्या होता है, वो सिर्फ ये ये वाला एरो जो होता है ये यहां से हट जाता है, राइट। मतलब अगर x बराबर y होगा तो ये होगा, but converse may not be true, है ना। अगर x बराबर y ये है तो इसकी वैल्यू जीरो होगी, बट अगर इसकी वैल्यू जीरो है तो x बराबर y हो ऐसा जरूरी नहीं है। अगर ऐसा होता है तो उसको बोलते हैं हम Pseudo Metric Space, राइट, मतलब Pseudo Metric बोलते हैं। और अगर वो किसी स्पेस पर डिफाइन होगा तो Pseudo Metric Space हो जाएगा, क्लियर है। तो सुन यही यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर हमारे पास कोई भी नॉन एम्प्टी सेट x है और एक मैपिंग दे रखी है D X cross X to R is said to be a metric if it satisfy semi-metric if it satisfy the following property. First property बोलती है कि इसकी वैल्यू जीरो और जीरो से बड़ी होनी चाहिए, और अगर x बराबर y है इंप्लाइज ये वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। बट देखो कन्वर्स में not be true. यहाँ पे जो Metric Space की Definition होती है वहां पे यहाँ पे क्या होता है, if and only if होता है, पर यहाँ पे if and only if नहीं होता। ये है तो ये होगा, but converse may not be true, right. And ये वाली सिमेट्रिक वाली तो वो की वही होती है, एंड इसमें ट्रायंगल इनइक्वालिटी भी यहाँ पे वो की वही होती है, राइट। तो ये हमारे पास क्या होती है, सेमी Metric Space की सेमी मेट्रिक की Definition होती है, क्लियर है। अब बात करेंगे इसमें नॉट एवरी मैट्रिक, अब ये बताना चाहता हूँ कि हर मैट्रिक जो होगा वो क्या होगा, सेमी मैट्रिक होगा, but converse may not be true, क्योंकि मैट्रिक है तो हमारे पास जो सेकंड वाली प्रॉपर्टी क्या बोलती है कि डी एक्स वाई अगर जीरो है, if and only x y x is equal to y, right. तो अगर आ, मतलब सूडो वाला भी होगा तो उसमें सिर्फ वन वे होगा बट टू वे नहीं होगा, राइट। तो अगर Metric Space है तो सूडो तो होगा ही होगा, right, but converse may not be true, clear है, है ना। सो सुन बात करेंगे सेमी Metric Space या Pseudo Metric Space क्या होता है। A non empty set X equipped with the semi metric D it's called a semi metric space, है ना। तो ये जो हमने डी यहाँ पे अभी डिफाइन किया था, अगर वो सभी प्रॉपर्टी किसी पर्टिकुलर सेट पे डिफाइन होती है तो वो हमारे पास जो कॉम्बिनेशन होता है X comma D is known as a semi metric space या Pseudo Metric Space. अब स्टूडेंट यहाँ पे मैं एक दो एग्जांपल लूंगा और आपके सामने बताऊंगा कि कैसे हमारे पास यहाँ पे Metric Space बनता है या नहीं बनता है। सो एग्जांपल लेते हैं स्टूडेंट यहाँ पे, let R zero one denote the class of all Riemann integrable function f from zero one to R and consider the mapping D R zero one cross R zero one to R, and यहाँ पे मैंने एक डिफाइन किया function D f g is equal to zero to one mod of f minus g x d x और अल्टीमेटली ये आएगा f x minus g x into d x, right. अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि आपको ये प्रूव करना है कि ये जो है ये डी, ये हमारे पास Pseudo Metric है on R zero one but this is not metric, right. तो मतलब हमें यहाँ पे ये अल्टीमेटली थर्ड सेकंड प्रॉपर्टी पे हमें फोकस करना है कि सेकंड प्रॉपर्टी हमारे पास क्या बोलती है मैट्रिक की, कि डी एक्स वाई अगर हमारे पास यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको सिस्टमेटिक कर देता हूँ, है ना। सेकंड प्रॉपर्टी क्या बोलती है कि अगर x is equal to y है तो हमारे पास यहाँ पे डी एक्स वाई क्या होगा, जीरो होगा, but converse may not be true. हमें इस पे ध्यान देना है। अगर ये हो जाता है तो हम ये प्रूव कर देंगे कि ये शूडो तो है बट मैट्रिक नहीं है, क्लियर है। तो देखिए कैसे हम इसको प्रूव करते हैं। तो इसमें यहाँ पे फर्स्ट प्रॉपर्टी तो वैसे भी डायरेक्टली प्रूव हो जाती है कि अगर हमारे पास कोई भी function f x minus g x अगर greater than equal to zero है तो उसकी इंटीग्रेशन की वैल्यू भी क्या होगी, जीरो और जीरो से बड़ी होगी। तो फर्स्ट तो वैसे भी प्रूव हो जाएगा। अब सेकंड पे फोकस करते हैं कि अगर एफ एक्स बराबर जी एक्स है, भैया दोनों फंक्शन बराबर है, तो यहाँ पे f x minus g x लेके देंगे तो जीरो हो जाएगा और जीरो पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, because limit zero to one जा रहा है, राइट। तो इसकी जो इंटीग्रेशन की वैल्यू होगी वो हमारे पास क्या होगी, जीरो होगी, राइट। तो ये तो ट्रू हो गया, क्लियर। अब कन्वर्स की बात कर रहे हैं। कन्वर्स क्या होता है कि अगर इसकी वैल्यू जीरो है तो ये एफ और जी दोनों क्या होने चाहिए, बराबर नहीं होने चाहिए, है ना। अगर बराबर हो गए तो फिर तो मैट्रिक हो जाएगा, राइट। तो हम ये लेके चल रहे हैं कि ये जीरो है but this is not this and f and g x is not equal. तो सुनो हमने एक फंक्शन लिया, एफ एक्स को हमने डिफाइन किया कि two where x is equal to zero and zero between zero to one, and g x हमने डिफाइन किया one, x is equal to zero and zero where ये इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो और वन के बीच में लाई कर रही है, राइट। अब हम बात करेंगे सुन यहाँ पे हमें ये प्रूव करना है कि एफ एक्स मतलब d of f g is equal to zero but f x is not equal to g x, right. तो हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे हम बात करेंगे f x minus g x निकालेंगे, राइट। हम क्या करेंगे सुन यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालेंगे, f x minus g x की वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि हमने एफ एक्स और जी एक्स को डिफाइन कर दिया। अब इसमें जब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास क्या होगा, ये टू इसको माइनस करेंगे तो इसमें आएगा हमारे पास two where x is equal to zero and ये आ जाएगा zero where x is equal to one, है ना। जब इसकी बात करेंगे तो हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी, जब ये एफ एक्स और ये जी एक्स है इसका डिफरेंस निकालेंगे तो ये टू में से वन गया तो वन हो जाएगा, क्योंकि इंटरवल सब सेम है तो हम सीधा इसको माइनस कर सकते हैं, राइट।
अब बात करेंगे स्टूडेंट, अब इसकी value f x minus g x की वैल्यू उठा के हम रखेंगे फंक्शन में, इसके अंदर रखेंगे, राइट, है ना, क्योंकि हमारे पास जो फंक्शन डिफाइन कर रखा है वो हमारे पास क्या दे रखा है zero to one, f x minus g x, याद है f x minus g x है ना, इंटू डी एक्स है, क्लियर है। हम इसकी जगह वैल्यू रखेंगे, अगर इसकी वैल्यू हमारे पास जीरो आ जाती है, राइट, अगर इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है जीरो, तो f x minus g x हमारे पास क्या आ रहा है, ये आ रहा। तो इसमें जीरो टू वन इंटरवल में, जीरो टू वन इंटरवल में इसके फंक्शन की वैल्यू क्या दे रखी है, जीरो दे रखी है, और हम जानते हैं इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। मतलब हमारे पास डी एक्स वाई क्या आ रहा है, इसमें ये डी ऑफ एफ जी था, right, this is d of f g, और डी ऑफ एफ जी हमारे पास जीरो आ रहा, जबकि एफ और जी दोनों इक्वल नहीं है, है ना। नॉर्मली क्या होता है कि जब भी हमारे पास d of f g zero होता है तो एफ एक्स बराबर जी एक्स होता है, राइट, पर यहाँ पे एफ एक्स और जी एक्स दोनों हमने अनइक्वल लिए, फिर भी हमारे पास डी ऑफ एफ जी क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, मतलब ये हमारे पास क्या होगा, Pseudo Metric होगा, बट मैट्रिक नहीं होगा, राइट। यही मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था, क्लियर है। थर्ड वाली तो वैसे भी हो जाएगी क्योंकि एफ और जी को इंटरचेंज करेंगे चूंकि मॉडुलस है तो थर्ड तो वैसे भी प्रूव हो जाएगी। एंड फोर्थ वाली प्रॉपर्टी में क्या होता है, एक फंक्शन एच हमने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रूव हो जाएगा, राइट। तो स्टूडेंट नॉर्मली हमारे पास यहाँ पे Pseudo Metric में आपको सिर्फ सेकंड वाली प्रॉपर्टी पे फोकस करना होता है कि भैया ठीक है, अगर हमारे पास यहाँ पे एफ बराबर जी है तो डी एफ जी क्या होगा, जीरो होगा, बट कन्वर्स में नॉट बी ट्रू। अगर आप ये प्रूव कर देंगे तो आप ये प्रूव कर देंगे यहाँ पे कि वो शूडो तो है पर मैट्रिक नहीं है, क्लियर है। इस तरह से इस क्वेश्चन को हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट एक और एग्जांपल लेता हूँ, और ये एग्जांपल हमने d x y x square minus, इससे पहले वाला जो यूट्यूब वीडियो था जिसमें Metric Space मैंने बताया था, ये वाला एग्जांपल मैंने डिस्कस किया था, तो आप आई पे जाके देख सकते हैं कि ये जो होता है ये मैट्रिक नहीं होता है, है ना, Metric Space नहीं होता है, क्लियर है, x square minus y square, clear है। तो ये बताना चाहता हूँ, पर ये शूडो होगा, क्लियर है। तो आप कैसे होगा, इधर देखिए आप, तो इसमें हम जानते हैं कि x square minus square है तो दो एलिमेंट अगर कोई भी ले हम तो ऑब्वियसली इसका जो मॉडुलस होगा वो पॉजिटिव होगा, मतलब जीरो और जीरो से बड़ा होगा, राइट। तो फर्स्ट तो हमारे पास टू हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकंड वाला, है ना, तो सेकंड में यहाँ पे क्या होगा, सुन यहाँ पे हमने लिया x is equal to y ले लिया, तो हम जानते हैं कि जैसे x is equal to y लेंगे तो इसमें इसके डी की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, राइट। ये अंडरस्टूड, because x x यहाँ पे एक्स की जगह वाई रख देंगे तो y square minus y square zero हो जाएगा। बट अब बात करते हैं कन्वर्स के लिए कि यार कन्वर्स में ही हमारे पास ट्रू है कि नहीं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हम बात करें कि d x y is equal to zero, right, ये हमारे पास क्या है, एक्चुअली इसको डी एक्स वाई लिखना चाहिए, d x y is equal to zero, right. अब हम क्या करेंगे, अब हमने उल्टा लिया कि let d x y is equal to zero, है ना, तो हमें प्रूव करना है कि x is equal to y होना चाहिए, तो हमने ये लिया, राइट। अगर हमने ये लिया तो इसका मतलब हमारे पास क्या लिया student, x square minus y square is equal to zero ले लिया, राइट, is equal to zero ले लिया, राइट। और अगर इसको हमने जीरो ले लिया तो हमने अभी आपके सामने एग्जाम्पल दिया था कि अगर अब बाई चांस यहाँ पे x की वैल्यू मैं वन लूँ और y की वैल्यू अगर मैं माइनस वन लूँ तो भैया ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है ना, वन स्क्वायर वन स्क्वायर। पर हम जानते हैं कि x और y दोनों बराबर नहीं है, राइट। सो वैसे भी आप यूं भी देख सकते हो, और अगर इसको बराबर जीरो करेंगे तो x की वैल्यू एक तो प्लस वाई आएगी और एक x की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वाई आएगी, मतलब दो डिफरेंट वैल्यू के लिए क्या हो रहा है, जीरो हो रहा, मतलब ये हमारे पास क्या होगा, कन्वर्स प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं होगी। भैया ये तो है, ये होगा तो ये होगा, बट अगर ये है तो it does not imply that x is equal to y, right, है ना। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, सेकंड प्रॉपर्टी हमारी जो शूडो वाली है वो सेटिस्फाई हो रही है पर मैट्रिक वाली नहीं हो रही, तो ये शूडो हो जाएगा पर मैट्रिक नहीं होगा। इसमें थर्ड तो सिंपल है, अगर एक्स वाई है तो अगर हमने x square minus y square रखा तो इसको इसको अगर हम चेंज भी करेंगे यहाँ पे, मतलब इसको हम चेंज भी करें यहाँ पे, है ना, वाई स्क्वायर माइनस, तो भी मॉडुलस में कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, तो ये सिमेट्री वाली हो जाएगी। इसमें यहाँ पे ट्रायंगल प्रॉपर्टी भी आराम से हम जेड स्क्वायर को प्लस करें और माइनस करें, राइट। तो जैसे हम इसको मॉडुलस को चेंज करेंगे तो सुनिए यहाँ पे लेस देन इक्वल टू आ जाएगा, है ना, मॉडुलस को हटाएंगे तो ये आ जाएगा। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, चारों प्रॉपर्टी में जो सेकंड प्रॉपर्टी वो इंपॉर्टेंट है, बाकी तीन तो वैसे भी हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी हम देख प्रीवियस वाले वीडियो में बता चुका हूँ और यहाँ भी आप इस तरह से देख सकते हैं, राइट। तो सुनिए सूडो का हमारे पास एग्जाम्पल था। नेक्स्ट बात करेंगे Discrete Metric के बारे में कि Discrete Metric Metric क्या होता है और Discrete Metric Space क्या होता है, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे जो डी अल्टीमेटली क्या होता है, सब डी एक्स वाई का ही गेम है, राइट। जो भी हमारे पास मैट्रिक दे रखा है उस पर सब कुछ चलता है ना। तो मैट्रिक जिसे मैं डिफाइन दे रखा है, डिफाइन कर रखा है, उसमें हमें चेक करना पड़ेगा, राइट, कि मैट्रिक की सभी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही कि नहीं हो रही। पर्टिकुलर सेट पे अगर हो रही है तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, Metric Space हो जाएगा। तो इसमें इस टाइप का जो कोई भी हमारे पास मैट्रिक दे रखा है d x y is equal to मतलब one where x is not equal to y and x is equal to y पे जीरो दे रखा है, मतलब बराबर होगा तो जीरो होगा और नॉट इक्वल टू है तो वन है। अगर ये दे रखा है तो आपको यहाँ पे ये पता लगाना है कि ये Metric Space होता है कि नहीं होता, मतलब मैट्रिक होता है कि नहीं होता। Metric Space तो बाद में बात करेंगे, है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मैट्रिक की पहली परिभाषा हमारे पास क्या होती है कि ये जो है ये जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो भैया आप देख रहे हो यहाँ पे जीरो और वन आ रहा है ना, जब बराबर है तो जीरो आ रहा है और जब बराबर नहीं है तो वन आ रहा है। तो ऑब्वियसली आप देख रहे हो ये जीरो और जीरो से बड़ा आ रहा है ना, या तो जीरो आएगा या जीरो से बड़ा आएगा। तो फर्स्ट कंडीशन तो वैसे भी देखते ही सेटिस्फाई हो रही है ना, इसमें फर्स्ट कंडीशन तो देखते ही सेटिस्फाई हो रही है। अब बात करेंगे सेकंड कंडीशन। सेकंड कंडीशन क्या होती है कि अगर if x is equal to y, क्या हो रहा है, अगर एक्स बराबर वाई हो तो हमारे पास क्या होता है, इफ एंड ओनली इफ होता है, राइट। तो हमारे पास क्या अगर x is equal to y होगा तो इसमें यहाँ पे जो डी एक्स वाई होगा वो हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा, राइट। तो आप देख सकते हो इसमें जब x is equal to y है तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू जीरो है। अब इसमें देखो, अब ये तो हमने क्या लिया, एक तरीके एक, एक साइड से लेंगे, एक बार ये चेक करते हैं ना। तो मैंने क्या करा इसमें यहाँ पे x बराबर y लिया, it implies this, yes is right, x is equal to y है तो डी एक्स वाई जीरो हो रहा है। अब उल्टा लेते हैं कि अगर डी एक्स वाई जीरो हो, है ना, if d x y is equal to zero तो क्या ये सही है कि x is equal to y? Yes, क्योंकि जब इसकी वैल्यू जीरो है तब ये हमारे पास एक्स वाई, राइट। तो ये दोनों ही तरीके से हमारे पास यहाँ पे क्या हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा था। मतलब सेकंड कंडीशन भी हमारे पास क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है कि अगर डी एक्स वाई जीरो है तो x is equal to y है, ये इफ एंड ओनली फॉर, दोनों तरीके से ये ट्रू हो रहा है, राइट। अब बात करते हैं इसमें हमारे पास थर्ड प्रॉपर्टी, और थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास होती है सिमेट्री वाली, है ना। तो सिमेट्री वाली आप दो तरीके से कर सकते हो, दो दो तरीके से बात कर सकते हो, x is not equal to y and x is equal to y, right, दो तरीके से बात कर सकते हो। तो आप देख रहे हो इसमें यहाँ पे अगर x is not equal to y तो d x y is equal to क्या होगा, वन होगा, और हम जानते हैं कि डी एक्स वाई वन है तो डी वाई एक्स भी हमारे पास क्या होगा, इसमें वन होगा, राइट। तो इसमें कोई चेंज होने वाला है नहीं, तो ये बराबर आ रहा है। अगर हम x is equal to y लेंगे तो हम जानते हैं d x y is equal to क्या होगा, जीरो होगा, और अगर हम डी एक्स वाई जीरो है तो भैया वाई एक्स भी हमारे पास क्या होगा, जीरो होगा, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं, राइट। तो इसमें यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा। थर्ड प्रॉपर्टी भी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी, राइट। अब बात करते हैं फोर्थ प्रॉपर्टी, और फोर्थ प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है, ट्रायंगल प्रॉपर्टी होती है। अब ट्रायंगल प्रॉपर्टी को बहुत इजीली आप यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं, मैं चलो बता, चलो ये यहाँ दिखा देता हूँ, राइट। सबसे पहले क्या करेंगे, हम तीनों बराबर करेंगे। मान लीजिए हमने क्या करा यहाँ पे x is equal to y is equal to z, अगर तीनों ही बराबर है तो उस वाले केस में डी एक्स वाई की वैल्यू, डी वाई जेड की value, d x z x y की वैल्यू, एक्स जेड की वैल्यू ले लो आप, है ना, ठीक है ना, वाई जेड और एक्स जेड की वैल्यू, भैया ये सब के सब जीरो होंगे हमारे पास।
सबके सब हमारे पास क्या होंगे स्टूडेंट, सबके सब हमारे पास क्या होंगे, जीरो होंगे, राइट। सबके सब हमारे पास क्या होंगे, एक्स जेड, ये सबके सब क्या होंगे हमारे पास, जीरो होंगे, क्योंकि अगर अब तीनों बराबर है तो अल्टीमेटली हमारे पास फंक्शन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, हम जानते हैं कि d x y is equal is less than equal to हमारे पास क्या होता है, d x z plus d z x है, क्लियर है। तो हम जानते हैं स्टूडेंट अगर ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो, तो बराबर अल्टीमेटली लेस देन इक्वल और बराबर भी आता है, लेस देन एंड बराबर भी आता है, तो ये जीरो सब जीरो होंगे तो सब बराबर हो जाएगा। तो सुनिए हमारी कंडीशन क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी, राइट। तो जब तीनों बराबर है तो ये तो क्या हो जाएगा हमारे पास, टू हो जाएगा। अब बात करते हैं कि कोई दो इक्वल और एक बराबर हो, राइट। तो मतलब ये वाली थर्ड कंडीशन की बात करते हैं। तो थर्ड कंडीशन क्या हो रही है सुनिए, यहाँ पे x is equal to y but it is not equal to z, मतलब क्या हो रहा है, एक्स और वाई तो बराबर है, अगर एक्स वाई बराबर है तो हम जानते हैं कि डी एक्स वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। अब हम जानते हैं कि x is not equal to z, ये दोनों बराबर नहीं है, राइट। इसका मतलब ये होगा कि डी एक्स जेड की वैल्यू हमारे पास और डी वाई जेड की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। अरे भाई जब बराबर नहीं है तब ये वन है, क्लियर है। तो हम जानते हैं हमारे पास यहाँ पे प्रॉपर्टी क्या होती है कि d x y is less than equal to, हम जानते हैं ये होता है, तो हम डी एक्स वाई की वैल्यू बाद में निकालते हैं, पहले इसको निपटते हैं। तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू हमारे पास वन है और इसकी वैल्यू हमारे पास वन है, तो ये दो आ रहा, तो ये बड़ा हो जाएगा इससे, क्योंकि इसकी वैल्यू तो जीरो है, तो यस कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, है ना। इसी टाइप से अगर तीनों बराबर नहीं हो तो जब तीनों बराबर नहीं होंगे, मान लीजिए अगर हमारे पास यहाँ पे x is not equal to y is not equal to z, तो भैया उस वाले केस में डी एक्स वाई की वैल्यू भी वन होगी, डी वाई जेड की वैल्यू भी वन होगी एंड डी एक्स जेड की वैल्यू भी वन होगी, और तीनों अगर सभी वन वन हो गए तो हम जानते हैं कि d x y is less than equal to d x z and d z x हो जाएगा, क्लियर है। और हम जानते हैं इसकी वैल्यू वन है और ये हमारे पास वन प्लस वन, यस ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है, मतलब ये भी हमारे पास ट्रू हो जाएगा। तो यहाँ पे जो Discrete Metric होता है ये चारों कंडीशन को क्या करता है, सेटिस्फाई करता है, तो मतलब ये क्या हो जाएगा, मतलब Discrete Metric हो जाएगा। और इसको हम इस तरह से इजीली प्रूव कर सकते हैं ना। तो कभी कभी एग्जाम में इस पर बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा जाता है कि let the mapping this is called discrete metric on R, आपको इसको प्रूव करने के लिए पूछे तो आप इस तरह से इसको ईजिली प्रूव कर सकते हैं। तो स्टूडेंट मैंने आपको मैट्रिक पे आज आपको बताया Pseudo Metric क्या होती है एंड Discrete Metric क्या होती है, तो आपको समझ में आएगा। इससे पहले मैं आपको बताना बता चुका हूँ कि Discrete Metric metric space पे जो वीडियोस है उस पर मैं Definition और उस पर बेस्ड कुछ एग्जांपल बता चुका हूँ, तो लास्ट में मेरी वीडियोस आप देख सकते हैं। इस में पूरी रियल एनालिसिस की प्लेलिस्ट है जहाँ पे मैं काफ़ी अच्छे वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ, प्लस जो मेरा नया चैनल है उसमें मैं काफ़ी अच्छा कंटेंट अपलोड कर रहा हूँ for GATE, IIT JAM and CSIR NET. तो वो भी आप जाके यहाँ पे देख सकते हैं। मेरा नया चैनल है जिसपे मैं वो कंटेंट अपलोड कर रहा हूँ और ये मेरा पुराना चैनल है जहाँ पे आप हायर मैथ्स की वीडियोस देख सकते हैं। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।